सलाम वालेकुम वीवर्स हमारे आज की रेसेपी है बहुती आसान मज़ेदार और हिल्दी रेसेपी जटपट बनकर रड़ी होने वाली तो इसके लिए हम कर रख लेते हैं अब हम इसमें दालते हैं दो चमज तेल दो या अड़े चमज तेल हमारा वाल गरम हो चुका है अब हम इसमें दालते हैं दो मीडियम सैस की प्याज हमने प्याज को एक दो तीन मिनट इसमें अच्छे से प्राई कर लिया अब हम इसमें दालते हैं अद्रक लेशन हम इसमें इस चमज से एक चमज दालती हूं मेरा इसमें थोड़ा बढ़ा है अगर छोटा है तो आप लोग दो चमज दाल सकते हैं अब इससे थोड़ी दर प्राई कर लेते हैं अब हमने अद्रक लेशन दालने के बाद एक मिनिट ऐसा प्यास को अच्छे से भूम लिया अ चमज लाल मिर्च अब इससे भी अच्छे से प्यास के साथ मिला कर दो मिनिट ऐसे हम इससे मिलाकर अच्छे से फ्राई करने के बद आप हम इसमें दालते हैं गोश्य नार्मल साइज में काट लेकर का रूपर रखी लुव ऑप फोड़ी दर एक तोटीन मिनिट इसमें ते यह required है यह एक तीनड़ मैं एच्छे से भूंडे अब मैं इसमें इस में डालते हूं एक ग्लस बावनी डालने के बाद अब मैं इस अट सक स्कालां और लागा कर पका लूँए अब मैं लेट बन करकर हाई प्लेंप परेंग शेटीं लगा लेती मैंने हाई फ्लेम पर एक सीटी लगा लिया था फिर दस मिनट के लिए मिडियम पर रख दी थी मेरी प्यास भी अच्छे से भून गई और गोश भी 80 पसेंट तक गल गया काट लैके दो तिन पानी में अच्छा दो लेके रख लेती हों कि यह कि मेरी ना कि अच्छा दोलों और आयल को भाजी का लेके बाद मैं इसे अब भी बनन कर लूंग एक सीटी है फ्लेम पर होने के बाद fünf मिनिट मेड़यँ फलेंप पर पका लोगी हमारीह सीटी हो गए अब मेड़यँपर 5 मिनट फिर से पका लेते हैं एक भाजी दानने के बाद मैं एक सीटी लगा ली थी फिर उसके बाद पांच मिनिट मीडियम पर रखने के बाद चुला आफ करके छोड़ दी वैसी इसकी ग्यास हवा चले गए तक अब मैं चक करती हूं पांच मिनिट ऐसा छोड़ दी थी मैं अब भाजी को अच्छे से गून लेते हैं गोश के साथ मिला के मैं भाजी को अच्छे से भून ली भून लेने के बाद फिर से मैं चुला आउन कर लें के बाद मैंने चमक नमक चकता नमक इसमें कम है तो और थोड़ा नमक दाल लेते हूं भाजी में नमक बहुत कम लगता है अगर ज्यादा दाले तो ज्यादा हो जाता है तो देख समझ कर दाले आप लोग अब एक पांच मिनिट ऐसा भूनते हुए थोड़ी दर पका लेती हूं पांच मिनिट पकाने के बाद दम पर रखतूंगी पांच मिनिट में भाजी को भू आफ करने के बाद फॉरण नहीं निकालना भाजी कोई भी चीज रहन दो तेल अच्छा जमता है से छोड़ देने से चार-पांच मिनिट अब मैं आप लोगों को भाजी डिशाल कर बताती हूं तयार है हमारी रेसिपी तो कैसे लगी आप लोगों को अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अला आफीस